किसी गाउं में एक साधू रह करता था, वह जब भी नाचता था तभी बारिस होती थी, इसलिए गाउं के लोगों को जब भी बारिस की जरूरत होती, तभी है लोग उस साधू के पास जाते और उनसे अनरोध करते कि वह नाचे, और जब वह नाचने लगते तो बारिस जरू नहीं हुआ, सहरी पढ़ाई लिखाई के घमंड में उन्होंने गाउवालों को चनौती दे दी कि अगर हम भी नाचेंगे तो बारिस होगी और अगर हमारे नाचने से बारिस नहीं हुई तो साधू के नाचने से भी बारिस नहीं होगी अगले दिन सुबह सुबह गाउवाले उन चारो लड़कों को लेकर साधू के कुटिया के पास पहुँचे गाउवालों ने साधू को सारी बात बताई फिर उन लड़कों ने नाचना सुरू किया पहले लड़के ने नाचना सुरू किया आदा घंटा बीच गया फिर पहला लड़का ठककर बैठ गया पर बादल नहीं दिखे कुछ देर बाद दूसरे लड़के ने नाचना शुरू किया और एक घंटे बीते बीते वह भी ठककर बैठ गया बागी दोनों लड़कों ने भी ऐसा ही किया पर वारिस नहीं हुई अब साधू की बारी थी उसने नाचना पर बारिस नहीं हुई, साधु फिर भी नहीं रुका, वह नाचता ही रहा, नाचते नाचते दो घंटे बीत गए, पर बारिस नहीं हुई, चार घंटे बीत गए, पर बारिस नहीं हुई, लेकिन साधु तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था, धीरे धीरे साम धलने लगी, कि तभी बादलों की गड़गडाहट सुनाई दी और थोड़ी देर बाद जोरों की बारिस होने लगी यह देखकर चारों लड़के दंग रहे गए और तुरंट साधू से छमा मांगी फिर चारों लड़कों ने साधू से पूछा बाबा भला ऐसा क्यों की हमारे नाचने से बारिस नहीं हुई और आपके नाचने से बारिस हो गई साधू ने उत्तर दिया जब मैं नाचता हूँ तो दो बातों का ध्यान रखता हूँ पहले बात तो मैं यह सोचता हूँ की अगर मैं नाचूंगा तो बारिस को होना ही पड़ेगा और दूसरी यह है कि मैं तब तक नाचूंगा जब तक की बारिस ना हो जाए सफलता पाने वाले में भी यही गुण विद्धमान होता है वे जिस काम को भी करते हैं उसमें उन्हें सफल होने का पूरा भरोसा होता है और वे तब तक उस काम को करते हैं जब तक कि उसमें सफल ना हो जाए इसलिए अगर हमें सफलता हांसिल करनी हैं तो इस साधू की तरह ही अपने लक्ष को प्राप्त करना होगा